आरएमएस वर्सेस ओमेगा का ग्राफ या फिर q factor बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से देखिए। इस ग्राफ को ध्यान से देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि जब रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होती है उस समय आपका करंट पिक वैल्यू पर होता है, लेकिन जैसे ही हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो इस पर्टिकुलर वैल्यू पर आपका current divide by root two होता है। अगर आप यहाँ पर पावर निकालें तो P equal to I square R के हिसाब से यहाँ पावर आधा हो जाएगा। इसीलिए इस सिचुएशन पर मिलने वाली फ्रीक्वेंसीज को हाफ पावर बैंडविड्थ कहा जाता है। ये जितना कम होता है ग्राफ उतना ही शार्प बनता है, उतना ही ऊपर जाता है, यानी हमारा पिक वैल्यू और ज्यादा हो जाता है। हमारी नीड यही है कि हम ओमेगा नॉट को ऐसा रखें कि जिससे हमारा करंट पिक पर चला जाए, जिससे सिग्नल की स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। q factor बेसिकली ग्राफ का शार्पनेस बताता है। इसका formula one upon R under root L by C है और दूसरा फॉर्मूला होता है angular resonant frequency divided by half power bandwidth. तो जरा इसकी वैल्यू रखिए one upon under root L C, तो यहाँ से सी से सी कटेगा तो डेल्टा ओमेगा निकल करके आ जाएगा आर बाई एल। तो Q factor improves sharpness of the signal, जितना ज्यादा q factor होगा उतनी ज्यादा शार्पनेस बढ़ जाएगी। बहुत अच्छे तरीके से इसे याद रखिएगा, इतना लिखने पर दो में से दो मार्क्स मिल जाता है। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, और ऐसे ही फास्ट एंड फॉरवर्ड physics के रिवीजन वीडियोस के लिए हमेशा सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।